आपने दुनिया का सबसे बड़ा जंगल एमेजॉन का नाम तो सुना होगा अगर हम पृत्वी की बात करें तो आमेजन का जंगल हमारे पृत्वी का हाड है मिन्स हमारे पृत्वी का 20 पर्षन ऑक्सिजन आमेजन के जंगल से ही प्रिड्यूस होता है आईए जानते हैं आमेजन के जंगल के बारे में कुछ इंटरिस्टिंग फैक्ट तो चलिए हम लोग चलते हैं आमेजन के जंगल के सैर में तो हमारी जन्नी स्टार्ट होती है ये हमारा भारत वर्स है इसके आगे Arabian Sea के बाद कुछ अफरिका के देश आ जाते हैं इसके बाद आ जाता है ओसियन और इसके बाद आ जाएगा ब्राजिल और ये आप जो देख सकते हैं ये हिस्से को ये है Amazon के जंगल तो चलिए इस जंग में 10% इसके बाद और भी 5 देशों में फैला हुआ है क्या आपको पता है Amazon का जंगल में लगवक चार अरप से भी ज्यादा वुरिच है और यह पेड़ इतने बड़े और घने हैं कि यहां की जमीन धूप के लिए भी तरज आती है में सूरी का किरन धरती तक पहुंची नह वक 5.6 मिलियन स्क्वाइर किलो मीटर है जो कि हमारे भारत देश के कुले छेतरफल से भी ज्यादा है आप समसकते हैं कितना बड़ा जंगल है Amazon का जंगल जो पूरे पृत्वी का लगवक चार परशन हिस्सा में फैला हुआ है और क्या आपको पता है Amazon नदी दुनिया का नदी में जाकर मिलती है और बारिस के दिनों में जब ये नदी में पूरा पानी स्टोरेज हो जाता है तो कहीं कहीं नदी के चोड़ाई इतनी जादा बढ़ जाती है कि नदी के इस छोर से उस छोर का पता ही नहीं चलता है लगता है कि हम कोई ओशियन देख रहे हैं जिसक बुलेट एंट एक ऐसी चीटी है जो बहुत ही चोटी होती है लेकिन बुलेट एंट जैसे चीटी नहीं देखी होगी या देखने में बहुत ही चोटा होता है लेकिन इसका डंक बहुत ही खतरनाक होता है इस चीटी का काटना किसी गोली के लगने के समान होता है इसलिए साइद इससे बुलेट एंट कहा जाता है इसके काटने से बहुत असानिय दर्द होता है जिससे सहन करना बहुत ही जादा मुस्किल होता है इसके काटलेन से बहुत तेज बुखार भी आ जाता है, इसलिए ऐसे बुलेट एंड चेटी कहा जाता है, ये अमिजन के जंगल में बहुत ही ज्यादा मात्रा में पाये जाता है, 2. क्या आपको पता है, अमिजन के जंगल में लगवक 120 परकार के जहरीले मेढ़ भी पाये जाते हैं, चटक सुनरी रंग के या मेढ़क देखने में तो बहुत ही आकरसक लगता है, लेकिन एक मेढ़क में लगवक 10 लोगों को मारने लायक जहर पाये जाता है, या कई कलर में और यह बारिसों के दिनों में सबसे ज़्यादा दिखाई देती है, अस्थानिये लोग या तूरिस यहाँ जब घुमने जाते हैं, तो यहाँ इस मेढ़क को देखते ही बहुत दूर हो जाते हैं, क्योंकि यह मेढ़क बहुत ही ज़्यादा जहरीला होता है, चाट, आप अपने हॉलिवुड मोवी में बहुत बार दिखा होगा, जिसमें एक ही जगा कई बड़े-बड़े साप जंगलों में घुमते रहते हैं, और इंसानों को डारेक्ट ही निगल जाते हैं, लेकिन रियलिटी में अमिजन के जंगल में इतना जादा बड़ा एनोकॉंडा नहीं पाये जाता है, अमिजन के जंगल में एनोकॉंडा साफ काये जाता है, लेकिन उसकी लंबाइ लगभर 30-40-40 फिट होती है, जिसका जहर तो नहीं होता है, लेकिन यह बहुत ही खत्रनाक होता है, यह चोटे बड़े जानोर को निगल के ही खा लेता है, और यह एक बार अगर कोई जामनार को निगल के खा ली तो लगवग महिनों भर ये बिना खाये रह सकता है और ये ज़्यादा तर दलदली अस्थान या पानी वाले अस्थान में पाया जाता है क्या आपको पता है अमिजन के जंगल में एक ऐसी नदी है जिसका टेंपरिचर लगवग 110 डिग्री सिंटिग्रेट है जिसमें कहीं कहीं पानी उबलता हुआ भी दिखाई देता है यहां का पानी बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है यहां का कुछ जंजाती लोग अगर किसी जंजाती के वासी की मौत हो जाती है तो यहां उस बोडी को जलाने और दफनाने के बज़ा या इस नदी में बोडी को डाल देता है कुछ जंजातियों का मानना है इस नदी को स्वल्ग का द्वार भी कहा जाता है 5. अमिजन के जंगल में सबसे खतरनाग जानवर घूनी जगवार को माना जाता है यह एक परकार का तिंद्वा का प्रजाती का जानवर है 6. क्या आपको पता है अमिजन के जंगलों में एक एगल पाय जाता है जो बहुत ही खतरनाग होता है इसका साइज बहुत ही बड़ा होता है और इसका किवल पंक की लंबाई 3 फिट से भी जादा होती है इसका वजन 5-6 कीलों तक होता है और यह अपने वजन से दुगना वजन अपने पंजों में पकड़ कर उड़ सकता है जिसके कारण यह इसका फैवरिट सिकार बंदर माना जाता है और यह बड़े जानोरे के बच्चों को सिकार भी करता है यह बहुत ही खतरनाक होता है लेकिन यह प्रचाती अब धीरी धीरी लुप्त हो रही है दोस्तो तो कैसा लगा आपको यह अमेजन का जंगल कॉमेंट करके जुरूर बताएं साथ ही हमारी चैनल को सस्क्राइब कर ले साथ ही बेल आइकोन को भी प्रेस कर ले ताकि हमारी चैनल पे आने वाले वीडियो कोई भी आप मिस्स ना कर ओके दोस्तो तब तब के लिए चैहिंग फंदे मादर